नमश्कार आप देख रहे हैं निजुजफल इंडिया आपके साथ मेहू का जोल नरायन आप देख रहे हैं हमारा खाषो भविष्य वाणी। और मेरे साथ है पन् Continrashos Rapamgci, शर्माजी बहुत स्वागत है आपका निजुजफल इंडिया में। दिए अमश्डार ओम्नमा सिवार रोगा नशे शानपहँं सितुष्ठा रोष्टा तुकामा नशकलानभिष्टान त्वामा स्रीतान नभी पन्नराणां त्वामा स्रिताम्हा स्रयतां प्रियांति भगवती माति शुरे जगत जन्नी की जैई हो तो जैसा कि हर सब्ता हम भविश्यवाणी का खास अपिसोड लेकर आते हैं उम्मीद करती हूँ, आशा करती हूँ कि आप सभी लोग कुशल मंगल से होंगे और कोरोना वारिस लगातार अपना प्रकोब दिखा रहा है तो आप सभी लोग साबधान होंगे और उम्मीद ये भी करती हूँ कि पंडी जी जो भी उपाय आप सभी लोगों को राशी के अनुसार बताते हैं वो सभी आपके लिए फाइदे मन होगे तो इसी कड़ी में अगले अपिसोड में आपका बहुत स्वागत है और आगे बढ़ते हो हम राशी का जिक्र करेंगे राशी अनुसार आपको इस सप्ता क्या करना है क्या नहीं करना है वो हमारे साथ सोडे में मौझूद पंडी जी आपको बताएंगे पंडी जी सबसे पहले मेश राशी का जिक्र करेंगे इसलिए मान शम्मान की ब्रद्धी तो होगी इसके साथ साथ सामाजिक पदप्रतिष्ठा भी बड़े साधी बिवह से संबंधित वारता शफल रहेंगे विद्यार्थियों एवं पिड्योगता में बैठने वाले चात्रों के लिए समय अनकूल रहेंगा शप्ता के मद्ध स्वास्त पर थोड़ा बिपरीत प्रभाब पड़ सकता है उसके लिए साबधान नहीं किसी महंगी बस्तू का क्रे करेंगे जमीन जायदात से जुड़े मामलों का भी निप्टारा होगा आकस्मिक धन की प्राप्ति के लिए होगा यानि पंडी जी मेश राशियों के लिए सब्ता बहुत उत्साहवर्दक रहने वाला है उपाई क्या हो सकते हैं? मेश राशी वालों को उपाई है ये नित्य परती एक लोटा जल भगवान शिव के लिए अरपन करें और हो सकता हो तो शमी पत्र भी चलगा सेन का सभी कार शफल हो आर्थिक लाब भी बढ़ेगा स्वास्त लाब भी होगा इसलिए ये उपाई अवस्य करें तो अपनी अगली राशी का रोख करेंगे विश्व राशी है अगली राशी मिलेगा विदेशी मित्रों तथा शम्मन्दियों से भी सुखद समाचार की प्राप्ति की विदेशी नागरिकता के लिए किया गया प्रयास भी सफल रहेगा धर्म एवं आध्यात्म के प्रती आपकी रुची वरेगी सामाजिक कारियों में बढ़ चड़कर हिस्सा लेंगे और दान पुर्णे भी करेंगे शप्ता के मद्ध ग्रह इस्तियां और भी अनकूल होंगे केंद्र अथवार राज्य सरकार के विभागों में भी प्रतीक्षित कार्य संपन्न होंगे आपके लिए एक तारीक उन्नीस तारीक थोड़ा सा संभल कर चलने के लिए इनके लिए उपाई क्या हो सकता है क्या आपने अभी जिक्र किया क्या उन्नीस तारीक जो है उनशिव को चड़ाना स्रीयस था, अगली, मिथुन-दाशी है, मिथुन-दाशी की जातक हैं, उनके लिए सब्ता कैसे रहने वाला है? पंडी जी बताएंगे. मित्र रासी के जातकों के लिए पूरा सप्ता, संपून सप्ता आपके लिए बहुत बेहतरीन देगा, शवी दिन सुखत परणाम बाले रहेंगे, इसलिए कोई ही कार आरंब करना चाहें, अत्वा किसी नए अनुवंध पर हस्ताप्छर करना चाहें, तो भी उस द्रश्टी स ये भी अवसर बहुत अच्छा है, विदेशी मित्रों तथा संबंधियों से सही योग की उम्मीद है, विद्ध्यारतियों एवं पृतियोगता में बैठने वाले चात्रों को अच्छी सभलता है, शंतान, शंबंधी, चिंता भी दूर होगी, नवदंपत्ती के लिए संता प्राप्ती एवं प्रादर उभाव के भी योग, सप्ताह के मद्ध में भागदोड की अधिकता रहे, इनके लिए क्या खास उपाय है पंडी जी? इनके लिए उपाय है हरी मूँ, सवाकिलो, किसी अनाथाले में दान करे, अगली राशी कर्क राशी है, कर्क राशी की जो इनकी तथा जमीन जायदात से जुड़ेकार शंपन हो, सासन सत्ता का पूर्ण सहयोग मिलेगा, चुनाव शंबंधी यदि कोई आप निरने लेना चाह रहे हैं, तो उसमें भी आपके सफलता के योग है, विदेशी कमपनियों में सर्विस अत्वा नागरिकता के लिए आवेदन करने का अच्छा अवसर है, प्रतियोगता में सफलता तथा शंतान के इदायत्यों की पूर्ती हो, प्रेम शंबंधी मामलों में प्रगाणता आई, प्रेम विवाह का निरने भी लेना चाह रहे हो, तो अवसर अनुकूल रहे हैं, बिल्कुल, और इनके लिए क्य गुण मिलाकर उसकी खीर वनाकर किसी सिम्मंदिर में या गंगा में अरपन करने से इनकी बरकत हो, सिंग राशी अगली राशी है, शिंग राशी की जो जातक हैं, उनके लिए संफूर सप्ता कैसा रहेगा, पंडीची बताएंगे, सिंग राशी के जातकों के लिए यह पतलता दिनाने वाला है, सोची, समझी, सभी, रणनीती, कारगर, शिद्ध हो, योजनाव को गोपनिय रखते हुए आगे बढ़े, अपनी उर्जा सकती का पूर्ण वियोग करते हुए कार्य करेंगे, तो आप अधिक सफल रहेंगे, शरकारी विभागों में प्रतीक्षि सफ्यों तथा भाईयों से मत्भेद पैदाना होने थे, सप्ता के सवीधन आपके लिए सुब है, यानि सिंग राशी वालों के लिए पूरा सप्ता बेहद आनन में रहने वाला है, कुछ खास उपए? जी, सिंग राशी वाले जातकों के लिए भगवान शूरी को लाल सप्ता के आरंभ में स्वास्त पर बिरीत प्रभाब पड़ना है, नजला जुकाम, चरम रोग तथा इनिफेक्शन से संबंद दीमारियों से बचना होगा, कोट कचेरी के मामले भी आपस में सुल्जा लेना समझदारी होगा, सप्ता के मध्ध में गोचर ग्रहों में आया परिवर्तन समस्याओं में कमी लाएगा, भाग्यों नतीव होगी और नौकरी में नए अनवंध प्राप्ती के योग भी बनेगे, इस्थान परवर्तन के लिए प्रियास करना चाह रहे हों, तो अवशर अनकूल रहेगा, और विदेशी संबंदियों तथा मित्रों से वो मुश्किल है, कुछ उपायों से दूर हो सकती है, वो उपाय पंडित जी हमें बताएंगे, आप काले कुत्ते को रोटी तेल से चुपड करके खिलाए, आपके लिए स्वास्त संबंदित परेशानियों में लाव हो, अगली राशी तुला राशी है, तुला राशी के ज पून सहयोग मिलेगा, और विवाह संबंदी बारता सपल रहे, ससुराल पक्ष से भी सहयोग के योग, सप्ताह के मद्य स्वास्त पर तो बिपरीत प्रभाब पढ़ सकता है, किन्तु मान, शम्मान, पद और गर्मा की ब्रद्धी भी होगी, कारशेत्र में भी सढ्यंत्र का सिकार होने से मज़ी, सप्ताहांत में ग्रह गोचर की अनकूलता शभी विसम परिस्तितियों से मुक्ति प्रदान करी, संतान के दाज्त्यों की पूर्ती होगी, अध्याद के प्रती जुकाब बढ़ीगा, यानि ये सप्ताहा तुला राशी वालों के लिए भी बहुत बैत इस मंत्र का ग्यारे बार उच्चारन करके मावे का भोग लगाएं अगली राशी विशक राशी है, विशक राशी के जो जातक हैं उनके लिए सप्ताह कैसे रहने वाला है, ये भी पंडी जीजी से आनते हैं ब्रश्चिक राशी के जातकों शप्ताह कई तरह के उतार चड़ा भिला सकता है, इसलिए हर कार तथा निर्णे बहुत ही साब धानी पूर्वक करना है, भावनाव में बहकर लिया गया निर्णे नुकसान दे रहेगा, स्वास्त के प्रती चिंतन सील रहें, गुप्त सप् किसी को ही अधिक धन उधार के रूप में देने से वचें, सप्ताह के मद्ध में कार व्यापार में उन्नती होगी, दामपत्य जीवन में मधूरता आएगी, विवाह सम्मंदित वारता भी सफल होगी, सप्ताहांत पुनह ग्रह गोचर की प्रत कूलता मानशिक तनाव की इस उच्चति उच्पन करेगी, तो जैसा कि इस राशी के जातक है, विश्रक राती के, इनके लिए सप्ताह अनुकूल रहने वाला है, लेकिन उपाई क्या है, पंडित जी? इनके लिए उपाई है, भगवान राम के मंदर में जाका राम रक्षा इस्तोत्र का प्रत का प्रत क की साथ हो, शंतान की दाश्त की पूर्ती होगी, नव दंपत्ती के लिए संतान प्राप्ती एवं प्रादर वाब के भी योग है, प्रेम शंबंध ही मामलों में प्रगानता आए, प्रेम विवाह का निर्णय लेना चाह रहे हो तो अवश्र अनुकूल रहेगा, विद्यार के सरवाध्य की योग है, शप्ता के मद्ध में गुप्त सत्रों से बचना पड़े, इन जातकों के लिए क्या खास उपाय हो सकता है पंडित जी, इनके लिए उपाय है, भगवान हनुमान जी के लिए देसी घही का चौव उखा दीपक जड़ा, अगली राशी मकर राशी ह के जातकों को ये सम्पू्ण सपता काफी मिला जुला देन आरंभ में किसी न किसी कारण से पारवालिक कल है, मानशिक असांति का सामना करना पड़ सकता है, नित्रों तथा संबंधियों से भी अप्रिय समाचार प्राप्ति के योग है, माता-पिता के स्वास्ट के प्रतित चिंतल सील रहें, यात्रा साब्धानी पूर्वक करें, शामान चोरी होने से बचाएं, जगडे, विवाद एबं कोट कचेरी के मामले भी बाहर ही सुल जाएं, सप्ताह के मद्ध, सिक्षा प्रतियोगता में, सफलता तथा सम्तान संबंधी चिक्ता से मुक्ती मिलें। अगली राशी कुम्ब राशी है, कुम्ब राशी के जातकों के लिए सप्ता कैसा रहेगा, मुझानेंगे। सप्ताह के मद्ध में कुछ पारवारिक कल है, एवा मानशिक असामती का सामना करना पड़ेगा। सप्ताहंत ग्रह गोचर की अनकूलता इससे मुक्ती दिलाए। कुम्ब राशी के जातक है, उनके लिए क्या खास यहां पर उपाय रह सकता है, क्योंकि धर्म कर्म से तो यहां पर मिलन रहे गई, लेकिन परिवारिक तनाव भी है। कुम्ब राशी के जातकों को इस वक्त ओम प्राम प्रीम प्रॉम सह सनिश्च राइनमा इस मंतर का यथा सक्ति जाप करना चाहते। अगली राशी और आखरी राशी मीन राशी हैं, मीन राशी के जातकों के लिए क्या इस सप्ता में खास होने वाला है वो जानेंगे। सरकारी विभागों में प्रतीत शितकार भी शंपन्य होगी, सब्ताह के मध्य में मान प्रतिष्ठा में व्रध्धी ओगी, विदेशी कंपनियों में सर्विज अथवार ना गृता के लिए किये गए प्रियास सार्थक होंगे, परिवार में अलगाव वाद की स्थती तो सभी राश्यों के अनुसार आपने जाना कि आपका इस अपता आने वाला कैसे रहने वाला है और कैसे आप जो भी विगन आ रहे हैं उनको हरा सकते हैं कुछ उपाईयों के द्वारा उमीद करती हूं कि उपाई आप सभी के जीवन में कुछ महाली लाएंगे तिलहाल के लिए हमें दीजे इजाजत और अगले सब्ता फिर लौटेंगे खास एपिसोड के साथ तब तक के लेश्वरी एवम एवत्वयाकार्यसमदवेर विनाशनम जै मातादी